स्वागत है दोस्तों चत्तीसगर न्यूज अपडेट में तो इस समय की बड़ी खबर सामने आई है दुशकर्म के आरोपी को कोर्ट ने सुनाई 20 साल की सजा, सात्वी की छात्रा को बनाया था हवस का शिकार चत्तीसगर के बिलासपुर जिले में कक्षा सात्वी की छात्रा के साथ दुशकर्म दुशकर्म करने वाले यूवक को कोर्ट ने 20 साल की सजा सुनाई है पुलिस ने मासूम बच्ची के परिजन की शिकायत पर आरोपी यूवक के खिलाफ अपराद दर्ज किया था वहीं आरोपी को अर्थदर्म जमा नहीं करने पर चार साल की अतिरिक्त सजा भी सुनाई है ये पूरा मामला सीपत थाना क्षित्र का है मिली जानकारी के अनुसार आरोपी यूवक का नाम करन श्रिवास है आरोपी यूवक ने मासूम बच्ची को बहला फुसला कर अपने साथ ले जाकर दुशकर्म किया था मासूम किसी तरह बच्च कर भागी उसने घरा कर अपनी परिजन को पूरी घटना बताए परिजन ने आरोपी यूवक के खिलाफ थाना में शिकायत दर्च कर आई गई इस मामले में पुलिस ने आरोपी के खिलाफ दुशकर्म और पौक्सो एक्ट के तहत कारवाई की गई वही दूसरी और जिले में शादी का जहासा देकर नाबालिक से दुशकर्म करने वाले आरोपी को पुलिस ने गिरफतार किया है ये पूरा मामला सिर्गिट्टी थानक शेत्र का है जानकारी के अनुसार आरोपी यूवक का नाम संजू सहु है आरोपी यूवक ने नाबालिक को शादी का जहासा देकर दुशकर्म किया है पीडिता के शिकायत पर आरोपी यूवक को गिरफतार किया गया पुलिस ने शिकायत दर्च कर आरोपी को गिरफतार कर आरोपी यूवक को न्यायाले में पेश किया गया है